बाहुबली नेता मुख्तार अंसारी का निधन हो गया है। banda jail में बंद मुख्तार अंसारी की तबीयत अचानक से बिगड़ी, उनकी तबीयत खराब हुई। उसके बाद उनको अस्पताल ले जाया गया, बांदा मेडिकल कॉलेज, जहां उनका निधन हो गया। अगर जानकारी जो अभी तक हमारे सामने आई है, जब हम ये वीडियो शूट कर रहे हैं, तब ये जानकारी मिली थी कि उनको शाम को जब रोजा था उनका, उस वक्त उनकी तबीयत खराब हुई, डॉक्टर के सामने वो गिरकर बेहोश हुए। आनन फानन में उन्हें बांदा के मेडिकल कॉलेज में भेजा गया, जहां उनका निधन हो गया। लेकिन इस बीच पार्टियों की तरफ से सूचनाएं, संवेदनाएं आने लगी हैं। समाजवादी पार्टी ने पोस्ट करके अपनी संवेदना व्यक्त की है। समाजवादी पार्टी ने लिखा है, पूर्व विधायक श्री मुख्तार अंसारी जी का इंतकाल दुखद, ईश्वर उनकी आत्मा को शांति दे, शोकाकुल परिजनों को यह असीम दुख सहने का संबल प्राप्त हो, विनम्र श्रद्धांजलि। आपको बता दें कि मुख्तार अंसारी समाजवादी पार्टी का हिस्सा रहे थे, उसके बाद वो बसपा में चले गए थे, फिर उन्होंने अपनी एक अलग पार्टी बनाई थी। फिलहाल अगर हम बताएं कि मऊ से पांच बार विधायक रहे मुख्तार अंसारी का समाजवादी पार्टी से संबंध रहा था। हालांकि अभी उनके बेटे जो है वो सुभाषपा यानी कि सुहेल देव भारतीय समाज पार्टी से विधायक है मऊ से ही। मऊ ही वो गढ़ रहा है जहां से मुख्तार अंसारी अपनी राजनीति करते रहे। वह उनके बड़े भाई अफजाल अंसारी गाजीपुर से बसपा के सांसद हैं, लेकिन अभी वो समाजवादी पार्टी में शामिल हो गए हैं। उन्हें समाजवादी पार्टी ने लोकसभा का प्रत्याशी भी बनाया है। इसके अलावा उनके बड़े भाई सिबगतुल्लाह अंसारी के जो बेटे हैं मन्नू अंसारी, उनको भी समाजवादी पार्टी ने टिकट दिया था और वो समाजवादी पार्टी के सिंबल पर विधायक हैं। इस पूरे निधन के बाद जो गाजीपुर से अंसारी परिवार है वो निकल गया है और वो जल्द ही बांदा पहुंचेगा। इससे पहले भी अंसारी परिवार ने गंभीर आरोप लगाए थे। अफजाल अंसारी ने जहर तक देने की बात का जिक्र किया था। हालांकि अभी पूरे मामले की जांच चल रही है। आपको बता दें कि इस पूरे घटनाक्रम के बाद मऊ हो या गाजीपुर हो या बांदा हो, तमाम संवेदनशील इलाकों में पुलिस फोर्स बढ़ा दी गई है, खासकर मऊ में, क्योंकि मऊ मुख्तार अंसारी का इलाका है। देर रात जिस तरीके से उनका निधन हुआ है उसके बाद से पुलिस सतर्कता बढ़ा चुकी है। देखते रहिए UP Tak. नमस्कार।